हम लोग ने शुरू से कहा है कि ये नंबर का सवाल नहीं है हमारे पास संख्या प्रयाप्त है और मजबुती से अपना संख्या के साथ हम कड़े हैं मगर ये संख्या का कोई बात नहीं है ये हम चाहते हैं कि स्पीकर का पद जो लोग सभा का अध्याष होते है वो पद जो है सब सरसमिती से चून की बिठाया जाए तो ये सब के लिए ठीक होगा ये हमारा मानना है लेकिन उनका ये कहना है कि शक्ति प्रदर्शन करके वो दिखा रहे हैं शक्ति का सवाल नहीं है शक्ति तो हमारे पास नंबर तो है ही अगर हम ओपोजिशन को नहीं मानते तो हम उनसे बाती नहीं करते है फिर हम सीधा चुनाओ कर देते हैं हमारे पास संख्या है लेकिन हम चाते हैं कि दिर विरोध हो इसलिए तो हम लोगों ने अपिल किया है अब यह हम फिर से अपिल करते हैं कॉंग्रेस पार्टी को की चुनाव ना लड़े और सरसमती से स्पीकर का पद को हम लोग मिल करके चुन लिया जाए परंपरा के अनुसार स्पीकर का पद जब से भारत आजादी प्राप किया है आज तक कभी चुनाव नहीं हुआ और हम चाहते हैं कि इस बार भी लोग सबा अध्यक्स स्पीकर का पद को निर्विरोत कंसेंस सब मिल करके चुनाजाए यह हमारा मत है इसलिए हमने संपर्क भी किया और अपील भी किया आज कॉंग्रेस के नेता और उनके साथी हमारे इंडिये के वरिश साथियों पूरे इंडिये दल के बैठक में है जा रक्षा मंत्री भी थे ग्रे मंत्री जी भी थे और जितने हमारे इंडिये के पार्टी के जो फ्लोर लीडर्स है सबके मौझूद में कॉंग्रेस और उनके साथी आए और फॉर्मेली बात किये हैं हमने अपील किया उस समय स्पीकर के पद को समर्थन देने के लिए तो कॉंग्रेस के और से कहा गया कि वो समर्थन देंगे मगर पहले देपूटी स्पीकर पद को उनको देने का गोशना किया जाए हम यह मांते हैं कि स्पीकर का पद और देपूटी स्पीकर का पद दोनों का चुनाओ प्रक्रिया अलग-अलग होते हैं दोनों का चुनाओ एक साथ नहीं होते हैं स्पीकर का चुनाओं पहले होते हैं बाद में डेपूटी स्पीकर का होते हैं तो दोनों को एक साथ मिलाना यह सही नहीं है और साथ-साथ मैं जब हम कंसेंस के बात करते हैं तो फिर उसमें कंडिशन लगाना ठीक नहीं है स्पीकर का पद हम कंसेंस करके पहले बनाया जाए फिर देपूटी स्पीकर का पद को आगे हम जरूर बात करेंगे यह भी हमारे तरफ से हमने अस्वरशन दिया था लेकिन कंग्रेस और उनके साथियों ने खास करके कंग्रेस पार्टी का रवया बहुत साफ था कि वह मैं फिर से अपील करना चाहता हूं कि स्पीकर के पद का गरीमा को ध्यान में रखते हुए परमपरा के अनुसर अभी भी कंग्रेस पार्टी सोच सकते हैं हमारे पास बहुमत है हमारे पास नंबर है एंडिये के पास परियाप नंबर है तबीत हम सरकार में हैं लेकिन नंब स्पीकर का पत किसी दल का नहीं होता है पूरे सदन को एक जूट में रख करके चलाने का एक पद होता है इसलिए इसको हम विवाजित ना करें